जिसने पेट्रल लेना है उसने हेलमेट पहनना है हाई कोट ने बगएर हेलमेट पेट्रल देने पर पाबंदी आयद कर दी बिना हेलमेट इंदन देने वाला पंप सील कर दिया जाएगा जस्टिस अली अकबर कुरेशी हेलमेट पहनो पेट्रल लो पेट्रल पंप्स मालिकान ने भी नो टेस्ट लगा दिए अवाम दोहरी असियत का शिकार नान रोटी महंगी होने पर शहरी बिल बिलाल छे महंगाई की सारी जमदारी हुकूमत पर है शहरीयों के दुहाई घरों में गैस नहीं आती तंदूरों पर जाएं तो नान बाईयों ने नान महंगे कर दिये कहां से रोटी पकाएं क्या खाएं शहरीयों के हजार हाशिक्वे अजिदो गैस नहीं थी आजी फिर एक तंदूरा ना ले आने मेंगी लकड ख्रीदनी है ते नान ते अपने आपे नहीं महंगा करना थी कि जड़ासी आपके नान इस वकत बार रपे का रोटी 10 रपे की हो चुकी है गरों में गैस नहीं आरी बाई से गैस लेने जाएं तो एक सो स्थिर पे दूसर पे गैस मिल रही है यहां तो हम अपने बच्चे चौनकों में लाके उनको भी आगा लगा देते अपना यापको भी आगा लगा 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 लएते हैं घरिवा आदमी है मजदूर आदमी है गोर्मिन ने हमारे पर एक और दुमाका दे दिया नान बार रपे का कर द किमतों के खिलाफ सड़कों पर आ गई मुजाहिरीन का लपीजी माफिया और जिला इंतजामिया के गड़ जोड के खिलाफ प्रेस कलब के बाहर एहतजाज मुजाहरे में रिक्षा ड्राइवर्स खवातीन और बच्चों की भी शिर्कत हकुमत के खिलाफ नार बाजी इंतजा मिया ने यकीन दहाने के बावजूद एल्पेजी की केमते कम ना की मजीद गौरी की गुफ्तगो एहतजाज के बाइस ट्राफिक का निजाम तरहम बरहम रहा शिम्रा पहारी के इतराफ गारियों की लंबी गतारे लगी रही रही ये है नया पाकिस्तान वज़िर आजम इमरान खान वज़िर आला पंजाब से इंतहाई खुश वज़िर आला पंजाब के दिहाती साहिलीं से मुलाखात की तस्वीर टूइट कर दी इस तस्वीर की एहमियत एक हजार अलफास से ज्यादा है इमरान खान क्यानाए पाकिस्तान ने यही मेरिट है आपने ऐसे मुल्क चलाना है डॉक्टर वसीम को नश्टर अस्पताल इसलिए लगाया गया कि वो वजीरियाला बुजदार का सिफारिशी है नश्टर अस्पताल मुल्कान तकरूरी केस में चीफ जस्टिस सेकेटरी सेहत पर बरस पड़े हम डॉक्टर वसीम की तकरूरी का नॉटिफकेशन वापिस लेते हैं सेकेटरी सेहत का जवाब अब आप रहने दें कल वी सी नश्टर को पेश करें चीफ जस्टिस साकिब में सार किस का किस से क्या तालुक है सब मालूम है अब सियासी दबाव से निकल आएं चीफ जस्टिस के रिमांक्स कोट लगपजेल में नवाज शिरीक से मुलाकात के लिए घरवालों और पार्टी रहनुमाओं की आमद मर्यम नवाज, वालिदा शमीम बेगन, हमजा शहबास, एसन अकबाल, अयास सादिक के मुलाकात, राना मुहमद अकबाल, जुबैर गुल और राना तन्वीर भी पहुंचे मर्यम नवाज घर से वालिद के लिए खाना लेकर आए दो घर्चियों और प्लास्टिक का मेज भी जेल पहुंचा दिया गया एले खाना मुलाकात के बाद जेल से वापिस रवाना, मतवालों की जेल के बाहर, नवाल शेरीफ के हक में नारे बाज इमरान खान मस्नूई वजीर आजम है, जादा देर नहीं चल सकते एहसन अकबाल का जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, बोले नूल लीग में कयादत का कोई फुबदान नहीं सीपैक का बानी और देश्यत गर्दी खत्म करने वाला जेल में है, मुल्क का मजाक बनाने वाले वजीर आजम है साबिक वफा की वजीर राना तन्वीर का कहना है, हम अदालती जंग लड़ेंगे, पी टी आई वाले एन नारो के मौमले पर शोब दाबासी कर रहे हैं सुप्रीम कोट का बड़ा फैसला, रायल पाम कलब इंतजामिया तहलील, रायल पाम गॉल्फ कंट्री कलब को अदालती तहवील में ले लिया लीज होडर्स का कलब में दाखला भी बंद, रेलवे की अराजी तीन साल से जाएद लीज पर देने पर पापंदी आए रायल पाम कलब की मैनेजमेंट फर्गोसन कंपनी के स्पुर्ट, रमजान शेख और मैनेजमेंट को रायल पाम कलब का कबजा फर्गोसन कंपनी के हवाले करने का हो रोयल पाम बाले बासर हैं आधा मुलक उनकी बात मानता है रेलवे की अराजी रेलवे के पास ही रहेगी चीफ जस्टिस के रिमार्स चीफ जस्टिस साकिम निसार ने रोयल पाम पर तारीख के फैसला किया मेरा दिल चाहता है कि पी एसी की सर्बराही के खलाव सुप्रीम कोड जाओं शेख रशीद की प्रेस कानफरंस ओपोजिशन पर फिर बार बोले चोर इकटे हो रहे हैं चोकी दाल का करदार हम है आसिफ जर्दारी पहले ही कहते हैं कि जेल उनका ससुराल है आसिफ जर्दारी साहब ने मेहंदी लगा लिए जूमर भी पहन लिया जेल जाने को तया नून लीग का 30 दिसमब को यौमे तासीस मनाने का एलान काइम मकाम सेकरटी जनरल एसन इकबाल की जेरे सदारा तेजलास मौडल टाउन सेकेटेरियेट में हुआ परवेज मलक, तौसीफ शा, मिया तारिक, नजीर सबाती समेट, पार्टी रहमा और उधिदारान की शिर्कत इंतिजामात के लिए कमेटियां तश्कीर नून लीग का 30 दिसमबर को यौमे यौनाइटीट क्रिस्टिन अस्पताहर की वहाली कमिशन चेफ ज़िस्टिस ने फन्ड रेसिंग मोहं का अगास कर दिया अस्पताहर की वहाली के लिए एक लाख उरपें इमदात का इलाइन अस्पतुल की बहाली के लिए साथ रूकनिस ट्रेडिंग कमेटी बनाने और अस्पताल का घुजिश्ता 10 साल का आडिट कराने का भी होकम क्रिस्टिन कमेटी के डॉक्र पीटर जे डेविड का एक करूर रूक आतिया चीर जस्टिस की क्रिस्टिन और मुस्लिम कमिन्टी से इमदाद की अपीर शालम मार्किट में तजावजात का मौमला हुकुमत के गले की हड़ी बन चुका है जिलें किजामिया और ताजर आमने सामने पंजाब हुकुमत ने आठ रुपनी कमेटी बना दी एक हफ़ते में तमाम रेकॉर्ड पेश करने की हिदायर लेन देन के तनासे में मुदाखलत S.P. मौस्जफर को महगी बढ़ गई महकमाना इंक्वारी शुरू शालम मार्किट में प्लाजा मालकान से शाहिद नामी शक्स के जगडे में पुलीस अफसर की एंट्री मौस्जफर ने पुलीस की भारी नफ़री भेज़ कर दुकानों के ताले तुड़वा दिये आला हकोमती शक्सित के फॉन पर इंक्वारी लग गई सिनियर सुभाई वजीर का पार्किंग कमपनी पर आदा में इतमाद इंतिजामिया को एक हफ़ते की महलत नया प्लैन मांग लिया अब्दुलरीम खान कहते हैं अवाम को फाइदा ना हुआ तो पार्किंग कमपनी बंद कर देंगे मुख्तलिफ एलाकों के लिए पार्किंग रेट भी मुख्तलिफ होने चाहिए शेहर से पार्किंग की मद में कम असकम एक करोड रुपई कर ठेकिये जाएं सरगोदा यूनिवरस्टी के तलबा डिग्रियां ना मिलने पर सरापा एहतजाज तलबा ने एहतजाजन किनाल रोड को केमपस पूल तक ब्लॉक किये रखा पुलीस के साथ मजाकरात के बाद तलबा मुन्तशिर हो गए ट्राफिक भी बहार मैं बड़ा मशकूर हूँ आपका खार्सवार्बर आपके चैनल का के वो हमारा दुख समच कर और यहां पर आया और पिछली हुकूमत ने हमें जर्फ तमाम फनकारों को पांच हजार पे की भीक दी थी चलें पांच हजार से घ्रीबों घरों के चूले जलते थे इस हुकूमत ने आते ही वजीर इदलात ने खार तोर पर अपनी मेर बानी फर्मा कर वो पांच जार का वजीवा भी वो भीक भी बंद कर दी है मैं अर्सा 43 साल से इस कौम की चिम्टा बजाकर नाच कर गाकर में खिद्मत कर रहा हूं और अब सिले में ये मिला है भूक और फाका हमारी ओलादे हमारी इज़त नहीं कर रही हमें मर जाने के लिए बद्वाएं मिल रही हैं ये सिर्फ आप लोगे की बज़े से के सिर्फ एक पचास हजार पया अगर एक मुलादम आपके मुलादम को मिल रहा है तो हमें जो पांच हजार मिलता था उससे भी हमें महरूम कर दिया गया है उम्र भर चिंटा बजाया नाच गाकर कौम के खिद्मत की सिले में कुछ ना मिला फंकार बरादरी अपने हुकुक के लिए सड़कों पर आ गई प्रस कलब के बाहरे इतजाजी मुझाहिरा हुकुमत के खिलाफ नारिबाजी वजीफों की बहारी का मुझालबा वजीर इतलाद का नोटिस फंकारों को मुझाकरात के लिए बुला लिया वाइट हाउस के खायर कानुई तामीर का मौमला अफजल खोकर और सैफल मलूग खोकर महकमें अंटी करप्शन में पेश मलिक शफी कोकर भी मुकदम इनमे नामजद एक एक मरना मेरी मल्कियत है किसी जगा पर कबजा नहीं किया मेरे घर को गिराया जा रहा है उसमें तेरा खांदान बसते हैं इनसाफ की उमीद है सैफल मलूग खोकर की कुफतगो डीजी नैब लाहॉर की जानब से खुली किशेरी का इनकाद साहिलीन ने हाॉसिंग सेक्टर से मुतालिक शिकायात के अमबार लगा दिये डीजी नैब की मतासरीन को इनसाफ की फरहमी के लिए मुकमल ताववन की यकीन दिहाने शहजाद सलीम ने कहा कि नैब कामिशन सिर्फ और सिर्फ मुल्क से करप्शन का खातिमा है अवाम मुल्क से बदुनवानी के खात्मे के लिए नैब से भरपूर ताववन करे लौाप अपने दाम में सयाद आ गया दूसरों को पकड़ने वाले फुद गरिफ्ट में आ गए टेक्स की अदम अदागी पर एफबी आर ने महक मैक साइस के अकाउंट्स मौन्चमेंट कर दिये महक मैक साइस विद होल्डिंग टेक्स की मद में 49 करोड 92 लाख रुपे का ना दहिंदा निकला ज्यादा कमाई क्यों कम बताई रहीम स्टोर इंतजामिया से पोचकित शुरू एफबी आर ने सेल्स की दोबारा मौनिटरिंग शुरू कर दी इससे कब एफबी आर ने सेल्स मौनिटरिंग करके एक क्रोड सत्तर लाख रुपे टेक्स आयद किया था स्टोर इंतजामिया का पचास लाख की अदाईगी के बाद बकिया टेक्स की अदाईगी से इनकार शाहनूर स्टूडियो के अकब में कस्टम्स पेर हाउस में आते सब्की कस्टम्स की तहवील में मौझूद पांच गारिया जल कर खाकिस्तर रेस्क्यू टीमों ने डेड़ घंटे की जिद्जहत के बाद आग पर काबू पा लिया यूनीक ग्रूप आफ इंस्टूशन्स के जिरह तमाम क्रिस्मस के तकरीब सुबाई वजीर अजाज आलम आउक्स्टन ने खुसूफी शरकत के बच्चों ने शानदार परफॉमंस से खूब दाग समेटे जस्टिस आली अक्बर कुरैशी और जस्टिस इबाद र्रह्मान लौदी के अजास में तकिरीब का एनकाद नालजब चीर जस्टिस सरदार मुहमत शमीम खाण जस्टिस मामौन ररशीर जस्टिस कासिम खान जिस्टिस परुक खान समय दीगर जजिज और वकला की शिरकत जिस्टिस अलियत बिर्गुरेशी के ख़दमात को सरहा हाई कोट बार के वकला ने गुल्दस्ता भी पेश किया तल्बा के लिए खुशकाबरी अब चौथी और पांचवी जमात की र्याजी और साइंस की किताबे आउन लाइन दस्तियाब सुभाई वज़िर ताली मुरादरास ने अर्फा करीम टावर में ई-लर्निंग अप का एजरा कर दिया असाद्जा को सबक पढ़ाने के लिए तल्बा को किताब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी तकरीम में असाद्जा की भरपूर्शिर करीज़ पेरा एजियन अलाम्पिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाडियों की पजीरारी स्पोर्ट स्पोर्ट पंजाब में इनामाद देने की तकरीब इनाम बर्ट और बिलाल हैदर के लिए एक एक लाख उर्पे का इनाम वजीर अखेल रायतामूर का इंटरनेशनल कबड़्डी टूर्नमेंट कराने का भी एलाम और तस्वीरें बोलती हैं रंगों की जुमा अलहम्रा में गुलबग कॉलिज के शुवाफाइन आर्ट का डिगरी शोड आयल और वोटर पेंट से केंवस पर इंसानी रवयों की शांदार अका सिक देखने वानों ने तल्बा की महारत को खूब सरा है